अलो दोस्तों वेल्कव तो माई यूट्यूब चैनल, आज हम देखने वाले कि i11 wireless headset को कैसे connect करते है, पहले हम इसके box में contents देख लेते हैं, पहरे चीज इसमें airpots दिये गए है, इसमें iPhone के charger लगता है, और साथ में इसका charging का button आपको देख सकते हैं इसे क्यों चार्ज हो रहा है, चला airpots open करते हैं, इसमें खास चीज यह है कि इसमें यह जो है, वो touch sensor होता है, जो पुराने airpots में जो पटन खाते थे उसकी जगाए यहां पे sensor आ गया है, यह उसका charging box है, अब इसमें चालू करने के लिए इसको यह touch sensor को जो है, पांच सेकंड के लिए दबा के रखना होता है, यह red light होके यह शुरू हो गए, अब दूसरे को भी चालू करें देता है, अब दोनो airpots शुरू हो गए, अब थोड़ी देर में दोनों एक दूसरे के साथ connect हो जाएंगे, देखो आप देख सकते हैं, एक में light बंद हो गई है, और दूसरे में light blink हो रहे हैं, इसका अब हम mobile का Bluetooth on करेंगे, तब तक हमें mobile का Bluetooth off रखना है, अब देख सको, देखो यहां पर, I11 आ गया है यहां पर, इसको pair करते हैं हम साथ में, यहां पर आपको उसका battery percent भी दिखा सकते, it is in use, calling and playing media and battery level is 70 percent, यहां आपको mobile में दिखा देंगे, दोनों में light बंद हो चुकी है, और दोनों pair हो गए है अब इसमें आप music बजा सकते हैं